हेलो दोस्तों, जय हिंद, welcome back to my channel. दोस्तों, इस video में मैं आप सबको google हायरिंग के बारे में बताने वाला हूं 2022 बैच students के लिए, freshers के लिए जो अभी प्री फाइनल ईयर में हैं उन सब के लिए आ गया है एक नया अपडेट google की तरफ से। Technical solutions engineer, technical solutions engineer का job रोल आपको मिलेगा। फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, video को एंड तक देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कर दीजिएगा जितने भी 2022 बैच students हैं। ये google का जो हायरिंग है बहुत ईजी है, आपको कुछ पॉइंट बताऊंगा कैसे आप क्रैक कर सकते हैं, क्या-क्या टेक्निक आप यूज़ करिएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट video है, video को एंड तक देखिएगा। 2022 बैच students के साथ में जरूर शेयर कर दीजिएगा और साथ ही आप अपने इस चैनल NewTechWorld को सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे डेली नए नए job अपडेट्स, प्रिपरेशन अपडेट्स आपको मिल जाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर किसी तरह का कोई क्वेरी है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं और Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए नए नए अपडेट्स के लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये google का एक जो नया हायरिंग आया हुआ है, technical solutions engineer job role आपको प्रोवाइड किया जाएगा google को, google के तरफ से आप सबके लिए 2022 बैच students के लिए। इसमें जितने भी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हों, चाहे वो बीएससी से हों, चाहे वो मैथ्स बैकग्राउंड से हों, सभी इसके लिए एलिजिबल है। जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, जो मतलब आपको क्वालिफिकेशन जो मिनिमम चाहिए, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लगाया हुआ है, वो है आपका कि आपको Java, C, C plus plus, dot net, Python, इन सब लैंग्वेजेस का, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का रीडिंग और डीबगिंग आपको आना चाहिए, मीन्स एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, ठीक है। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे पाइथन, गो, जावा, ये कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आपको आने चाहिए। ये आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो google में जाने के लिए अगर मिनिमम क्वालिफिकेशन इतना कम है तो ये job आपके लिए बहुत ईजी है, बहुत ही ज़्यादा स्कोप है इस job में कि ये job आपको मिल जाएगा। और अगर Preferred qualifications की कुछ बात करूँ तो यहाँ पे कुछ Preferred qualifications दिया हुआ है, जैसे आपके पास में अगर एक्सपीरियंस है डाटाबेस, बिग डाटा इंफॉर्मेशनल और डाटा माइनिंग में, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आपका चांसेस हाई हो जाता है, ठीक है। और भी इसमें कुछ कुछ बेसिक पॉइंट है, जैसे बेसिक क्लाउड फाउंडेशन अगर आपको आता है तो आपके चांसेस हाई हो जाते हैं। अगर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करूं तो आपको मेनली अभी कस्टमर चैलेंजेस आपको मिलेंगे वहाँ पे सॉल्व करने के लिए, कस्टमर चैलेंजेस समझने के लिए, उसको सॉल्व कैसे करना है, जानना कैसे है, ये सारा कुछ। और जो job का लोकेशन है वो साउथ का है। आपको ज्वाइन करने के लिए, सिंपली अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक कर देना है। आपका पेज इसके google के ऑफिशियल पेज पे चला जाएगा। यहाँ पे आपको जो सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर दीजिएगा। इस अप्लाई पे क्लिक करने के बाद में आपका पेज मेन इसके एप्लीकेशन फॉर्म पे आ जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे अपना रिज्यूमे ऐड करना है। यहाँ पे आपका जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, मतलब ज़्यादा लंबा फॉर्म नहीं है, इजी फॉर्म है। आपको यहाँ पे अपना नेम, उसके बाद में कंट्री, सिटी, यहाँ पे आपका स्टेट, यहाँ पे postal address, email address, phone number, उसके बाद में हायर एजुकेशन। हायर एजुकेशन में एक चीज़ ध्यान दीजिएगा आप, अगर आपका बीएससी कंप्लीट हो चुका है 2022 में, मतलब सॉरी होने वाला है 2022 में, तो आपके लिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका डिग्री है वो आपका बीएससी का होगा। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, सारा मतलब बढ़िया से फिल करिएगा। उसके बाद में वर्क एक्सपीरियंस कोई नहीं है, नो, सिंपली अगर आपके पास में वर्क एक्सपीरियंस है तो बढ़िया है, वो वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद में कवर लेटर अगर आपके पास है तो आप लगाइए, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट राउंड पे आपसे कुछ बेसिक क्वेश्चंस होंगे, उसको फिल करिएगा और फिर सबमिट कर देना है। video कैसा लगा जरूर बताइएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा। साथ ही आप अपने इस चैनल NewTechWorld को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए नए नए अपडेट्स के लिए। Thank you, thank you all.